यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नए केक के डिज़ाइन के साथ और आज वाला जो केक डिज़ाइन है ना, हम Bento cake बनाने वाले हैं। तो Bento cake से रिलेटेड जो भी मेजरमेंट है वो सारी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। और बाकी मैं जैसे आज स्टार्टिंग में आप सबको बता दूँ कि मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपको पूरी पैकिंग भी दिखाऊँ, क्योंकि जो भी अभी वीडियोज़ मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये twenty four, twenty five, twenty six के ये जो मेरा रश टाइम था ना, सबके ऑर्डर्स हैं। तो अभी अभी जो न्यू ईयर के मुझे आए वो मैंने आप सबके साथ रिसेंट शेयर किए हैं, लेकिन ये सारे पहले ऑर्डर्स हैं जो अभी मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इन सब की पैकिंग मैंने आपको पहले नहीं दिखाई बड़े केक की, लेकिन अब जो रिसेंट मुझे कोई भी बड़ा केक का ऑर्डर आता है तो उसकी पैकिंग जो है आप सबके साथ मैं डेफिनेटली शेयर करने की पूरी कोशिश करूँगी। तो इस केक को जैसे हम ब्रेड नाइफ़ के साथ कट करते हैं वैसे हम ब्रेड नाइफ़ के साथ कट करेंगे। आप नॉर्मल नाइफ़ के साथ भी कर सकते हो क्योंकि ये केक छोटा है, लेकिन मैं ब्रेड नाइफ़ के साथ ही करूँगी। और यहाँ पे इसकी थ्री लेयर्स में हम कटिंग करेंगे, यानी कि फोर लेयर्स में हम कट तो कर रहे हैं, लेकिन इसे हम थ्री लेयर्स में ही यूज़ करने वाले हैं। ये जो ऊपर की है इसे हम साइड कर देंगे और थ्री लेयर्स के साथ ही हम केक आइसिंग करेंगे। तो यहाँ पे ये लेयर्स काफ़ी अच्छे से कट हो गई है, कुछ भी पतली नहीं है, लेयर्स इक्वल है। और जो हमारा टर्न टेबल है उसे साफ़ कर लेंगे और इस तरीके से डायरेक्ट ही हम यहाँ पे रखेंगे। Bento cake को हम डायरेक्ट ही टर्न टेबल पे रख के ही आइसिंग करते हैं। Simple यहाँ पे वनीला फ्लेवर है, कुछ भी और फ्लेवर हमें ऐड नहीं करना है। आपको जो क्लाइंट कहते हैं आप उसके हिसाब से सारी चीज़ें कस्टमाइज़ कीजिए। और यहाँ पे से वन बाय वन जो है हम पूरी की पूरी आइसिंग करते जाएंगे। और आप सबने बहुत सारे केक के डिज़ाइन मुझे दिए हैं जो आप सबने इंस्टाग्राम में शेयर किए, तो कल वाली वीडियो में आप सबके केक डिज़ाइंस मैं लेके आ रही हूँ जो जो आप सबने शेयर किए हैं। तो आप ज़रूर एक दूसरे के डिज़ाइंस भी देखिए, मोटिवेट हो जाइए और अच्छे अच्छे और डिज़ाइंस बनाने की प्रैक्टिस कीजिए। तो कल वाली वीडियो और अच्छी होने वाली है। कल वाली वीडियो में मैं अपने केक के डिज़ाइन के साथ साथ आप सबके केक के डिज़ाइंस भी ज़रूर दिखाऊंगी बाकी सारे व्यूअर्स को। और आप सब जितनी मेहनत कर रहे हो बिल्कुल ऐसे ही करते जाना है आप सबको, और अच्छे अच्छे डिज़ाइंस बनानी है आप सबको। तो काफ़ी अच्छा लगता है, बहुत सारे डिज़ाइंस बहुत अच्छे बने हैं। कुछ कुछ डिज़ाइंस ऐसे हैं जो जिसमें अभी भी प्रैक्टिस बाकी है, लेकिन बहुत सारे डिज़ाइंस ऐसे जो आप सब ने बहुत माइंड ब्लोइंग बनाया है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मैं पर्टिकुलरली सारी चीज़ें दिखाऊंगी जो कल वाली वीडियो में कि आपने कौन कौन से डिज़ाइन बनाए हैं, क्या कमियां हैं उसमें, कैसे आपको और इम्प्रूव करना है। तो सारी चीज़ें कल वाली वीडियो में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो यहाँ पे पूरी हमने कर ली है केक की लेयर, Simple थी, वनीला स्पॉन्ज था और वाइट क्रीम के साथ ही हमें इसे पूरे बेस को कवर करना था। आउटर सरफेस जो है उसे भी वाइट क्रीम के साथ हम पहले कवर करने वाले थे, लेकिन यहाँ पे क्लाइंट की जैसे डिमांड है कि हमें पर्पल केक चाहिए तो उसके हिसाब से हम पर्पल बनाएंगे। तो यहाँ पे मेरे पास ये पर्पल कलर है, तो इस ब्रांड का मैंने ले लिया। आप जो आपके पास जो अवेलेबल है आप उसके साथ बना सकते हो। तो ये क्रीम है, यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक वाले बाउल में थोड़ी सी क्रीम निकाली तो उसके साथ ही मैंने आइसिंग कर ली और उसके साथ ही हम पूरे केक को कवर करेंगे, क्योंकि कुछ भी इसमें डिज़ाइन नहीं है, बहुत Simple सा डिज़ाइन है। और ये जो डिज़ाइन है ना, आप टॉल केक पे बनाओ, फ्लैट केक पे बनाओ, जिस पे भी बनाओ, काफ़ी अच्छा लगने वाला है। तो लेकिन इस केक के लिए जैसी हमें जितनी डेकोरेशन की ज़रूरत है उसके हिसाब से करेंगे। तो यहाँ पे पर्पल क्रीम हमने बना ली। आपको लाइट की वजह से मे बी कलर डार्क या लाइट लग सकता है, क्योंकि जो हम फ़िल्टर्स लगाते हैं ना उसकी वजह से, क्योंकि कई बार जब हम शूट करते हैं तो लाइट थोड़ी डार्क भी हो जाती है, तो उसकी वजह से थोड़ी अच्छे से आपको क्लियर दिखे, तो हम क्या करते हैं ना ब्राइटनेस को थोड़ा सा ज़्यादा कर देते हैं ताकि सारी चीज़ें क्लियर दिखें एकदम। तो उसके हिसाब से आपको मे बी लाइट कलर भी लग सकता है, डार्क भी लग सकता है पर्पल कलर का, ये थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है। लेकिन जो मैंने यूज़ किया है मैंने आपको वही दिखाया है। बाकी आपके पास जो कलर अवेलेबल है पर्पल का जो भी ब्रांड है आप उसके साथ कर सकते हो। तो यहाँ पे आइसिंग हम पूरी करते जाएंगे और जितनी भी क्रीम है हम लगाते जाएंगे यहाँ पे, और स्क्रैपर के साथ जो है इसे अच्छे से हम इक्वल कर लेंगे बिल्कुल। और इसे ठंडा होने के लिए भी फ्रिज में हमें रखना है अच्छे से सेट होने के लिए, ताकि अच्छे से सेट हो जाए। तो क्रीम लगा ली, स्क्रैपर के साथ इसे अच्छे से हम क्लीन कर लेंगे। और हमेशा आप सबको पता है कि Bento cake जब भी मैं बनाती हूँ या फिर Bento cake मोस्टली जब हम बनाते हैं तो इस तरीके से टर्न टेबल पे डायरेक्ट रख के बनाते हैं और उसके बाद इसे जो है बटर पेपर पे निकाल के हम शिफ्ट कर लेते हैं और उसके बाद जो है bento box में हम रख देते हैं। तो सारी चीज़ें आप सबके साथ मैंने ऑलरेडी शेयर की हैं, लेकिन जो भी मेरे चैनल पे नए हैं, जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ जाके मेरे चैनल पे बहुत सारी वीडियोज़ हैं जिसमें मैंने बहुत अच्छे अच्छे बेंटो केक्स बनाए हैं। बड़े साइज़ के भी बेंटो केक्स जब मेरे पास अवेलेबल थे मैंने तब भी बड़े साइज़ के भी केक बनाए हैं, और ये छोटे वाले जब मेरे पास अवेलेबल थे तो ये छोटे वाले भी मैंने बनाए हैं। तो किस तरीके से कैसे बनाती हूँ सारी चीज़ें हैं ऑलरेडी मेरे चैनल पे, ज़रूर देखिएगा। बाकी यहाँ पे हमने पूरी आइसिंग कर ली, क्लीन कर ली एजेस को। यहाँ पे हम स्विल्स के डिज़ाइन बनाएंगे। तो छोटी वाली पैलेट नाइफ हमने ले ली, जेंटली हमें इसके ऊपर ही करना है इस तरीके से, टर्न टेबल पे रख के सारी चीज़ें करनी है। टॉप लेयर पे भी इस तरीके से ही हम इसके स्विल्स के डिज़ाइन बनाएंगे। काफ़ी Simple सा है, आप चाहो तो नहीं भी बना सकते हो, लेकिन Customer ने हमें पिक्चर दिखाई थी उसके हिसाब से ही हम यहाँ पे बना रहे हैं। तो ये यहाँ पर मैंने बटर पेपर दूसरे हाथ पे रख लिया और इसे थोड़ा सा हमने शिफ्ट कर लिया पैलेट नाइफ की हेल्प से, और यहाँ पर इसे हम उठा लेंगे। आराम से आपको उठाना है इस तरीके से। और यहाँ पे देखिए एकदम मिडल पे आपको रखना है, कॉर्नर्स पे हमेशा बटर पेपर रहना चाहिए आपका एक्स्ट्रा, ताकि आपको शिफ्ट करने में कोई भी दिक्कत ना हो। टर्न टेबल को हम कर लेंगे साफ़। साफ़ करने के बाद यहाँ पे हम ले लेंगे bento box, और bento box की भी जो मेजरमेंट है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और यहाँ पे इस तरीके से इसे हम शिफ्ट कर लेंगे आराम से, बिल्कुल दोनों साइड के कॉर्नर से हमने इस तरीके से पकड़ा है और इस तरीके से हमने इसे शिफ्ट कर दिया। काफ़ी ईजी है अगर आप देख रहे हो इसे शिफ्ट करना, तो इसे एकदम अच्छे से हम जैसे हमें लगेगा इसकी सही पोजीशन पे हमें रखना चाहिए वैसे हम इसे सेट कर लेंगे। और यहाँ पर सेट करने के बाद देखिए मेरे पास है दो बटरफ्लाई।
जैसा Customer ने मैंने कहा कि हमें पिक्चर दिखाई, हम उसके हिसाब से कस्टमाइज़ करना है। हमने यहाँ पे नॉन एडिबल वाली बटरफ्लाई लगाई है। आप चाहो तो एडिबल लगा सकते हो, लेकिन जैसा मुझे बोला गया मैंने वैसा ही यहाँ पे बनाया। तो दो बटरफ्लाइज मुझे यहाँ पे लगानी और ये इतना Simple सा केक था ना फ्रेंड्स, लेकिन बहुत ही अच्छा लग रहा था। इसकी क्लोज़अप लुक आप सबको दिखाऊंगी ना, आप सबको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो कोई भी डिज़ाइन आप बनाओ, बस अच्छे से बनाओ, फिनिशिंग के साथ बनाओ, कोशिश करो कि पूरी फिनिशिंग आए। आपके केक्स में ना और ज़्यादा चार चांद लग जाएंगे। थोड़ी सी टाइम लगती है फिनिशिंग आने में, प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, तो प्रैक्टिस करते जाइए। स्टार्टिंग है अगर आपका बिगनर हो आप सब तो डीमोटिवेट कभी भी नहीं होना है। जितना आपको आता है, जैसा आता है, इम्प्रूव करते जाइए, ऑर्डर्स लेते जाइए। थोड़े से कम प्राइजेस में ऑर्डर्स लीजिए, लेकिन ऑर्डर्स एक्सेप्ट कीजिए। और ऐसे अगर आप ऑर्डर्स एक्सेप्ट करते जाओगे, बनाते जाओगे तो प्रैक्टिस होती जाएगी। साथ में यहाँ पे हमको स्प्रिंकल्स जो है स्प्रिंकल कर देंगे। सिर्फ दो बटरफ्लाई अगर आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने लगाई है, जो bento box है उसके हिसाब से, जो केक का डिज़ाइन है उसके हिसाब से। अगर इस अगर नॉन एडिबल वाले मेरे पास छोटी बटरफ्लाइज होती ना तो मैं एक और शायद एडजस्ट कर लेती, लेकिन ये मेरे पास बड़ी थी तो मैंने बड़ी ही लगा दी। आपके पास जो अवेलेबल, अगर इससे छोटी वाली भी अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप लगा सकते हो। स्प्रिंकल्स यहाँ पे हम बड़े और कुछ छोटे से हम ज़ीरो साइज़ के भी लगा देंगे इस तरीके से। और ये एकदम कंप्लीट है। तो यहाँ पे देखिए इसके लुक में आपको दिखा रही हूँ, कितना Simple सा केक है ना, काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसकी क्लोज़अप लुक आप सबको दिखाती हूँ मैं। तो ये देखें, ये इसकी क्लोज़अप लुक है। और इस वाले केक का प्राइस मैंने ज़्यादा नहीं, सिर्फ वन एटी रुपीज़ लिया था। आप अपनी जगह के हिसाब से ले सकते हो। सेल्फ पिकअप केक था फ्रेंड्स। बाकी क्लाइंट को बहुत ज़्यादा पसंद आया। अगर आप सबको भी पसंद आया होगा तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। ढेर सारे कमेंट ज़रूर कीजिए, जो डाउट से ज़रूर पूछा कीजिए। ऐसे ही ढेर सारा प्यार कीजिए। और जो भी मेरे चैनल पे नए हैं, चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बहुत सारी वीडियोज़ है चैनल पे, ज़रूर देखिए, आप सबको काफ़ी हेल्प होगी। बाकी आप सबके ढेर सारे प्यार से, मोटिवेशन से बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बहुत अच्छे आप कमेंट्स करते हो, डेली मेरी वीडियोस देखते हो, पर्सनली भी मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करते हो और अपने डिज़ाइंस भेजते हो ना, बहुत अच्छा लगता है। तो बस इस तरीके से ही सपोर्ट करते जाइएगा, ढेर सारा प्यार भी कीजिएगा। पूरी कोशिश करूँगी कि आने वाले टाइम के आपके लिए और अच्छे अच्छे डिज़ाइंस लेके आऊँ। Thanks for watching.